राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ अचारी आलू परवल की रेसिपी, जिसे बनाना जितना आसान है ना, उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी खाने में लगता है। और आप इसे एक बार बनाएंगे ना, बार बार आपको इसे बनाने का मन करेगा। इतना ज़्यादा ये टेस्टी बन के तैयार होता है ना कि आप इसका टेस्ट कभी भूल नहीं पाएंगे। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और चलिए जल्दी से रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक मसाला बना के तैयार करना है। इसके लिए एक कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ और एक चौथाई चम्मच से भी कम कलौंजी, आधा चम्मच काला सरसों और दो सूखी लाल मिर्ची डालेंगे और इसे हम हल्का भून लेंगे। जब सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ये भुना जाए ना, तब इसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल दीजिएगा। अजवाइन ना बहुत जल्दी भुना जाता है, तो अगर सारे मसाले के साथ ही आप इसे डाल लेंगे ना तो ये जल जाएगा, इसलिए लास्ट में इसे डालिएगा। थोड़ी देर भून के निकाल दीजिए। पूरे मसाले को हम निकाल लिए हैं। ठंडा हो जाएगा तो उसे हम दरदरा कूट लेंगे या पीस लेंगे। अब कढ़ाई में हम डाल दिए हैं सरसों तेल। तेल गरम हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे परवल। परवल को लंबाई शेप में कट कर लिए हैं, वैसे आप जैसे भी चाहे कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे परवल डाल दिए हैं, साथ ही आलू भी डाल देंगे और आलू को भी ना लंबाई शेप में कट किए हैं। अब इसे हम भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा और इसे चलाते हुए भून लीजिए। थोड़ी थोड़ी देर के लिए आप इसे बीच में कवर कर दीजिएगा। कवर करने से ये साथ में पकता भी रहेगा और भुनाता भी रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आलू और परवल के ऊपर ना एक अच्छा खासा ब्राउन लेयर आ गया है और यहाँ पे आलू परवल दोनों बहुत अच्छे से पक भी चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दीजिए और इसमें हम सूखे मसाले डाल लेंगे। तो सबसे पहले टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिए हैं, दो तीन चुटकी के करीब यहाँ पे हम हींग डाल दिए हैं। अब जो मसाला हम भुने थे ना उसे कूट लिए हैं, देख सकते हैं दरदरा कूट के हम डाल देंगे। और यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पे हम तीखा वाला मिर्ची पाउडर भी डाल लिए हैं। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे दो तीन मिनट के लिए, फिर से हम कवर करके इसे पका लेंगे। गैस का फ्लेम ना बिल्कुल कम रखिएगा क्योंकि इसमें पानी नहीं है तो ये बहुत जल्दी जलने लगता है। तो करीब दो तीन मिनट ढक के हम इसे पकाए हैं और यहाँ पे ये सब्ज़ी पूरी तरह से तैयार है। अब इसमें हम डाल देंगे ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता और अगर आपको ज़्यादा खट्टापन पसंद है तो इसमें थोड़ा सा आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं, हम नहीं डाले हैं।
और बस इसे अच्छे से मिला लीजिए, सर्व कीजिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी अचारी आलू परवल हमारा बनके तैयार है और इसे बनाना कितना आसान है आप देख चुके हैं। इस सब्जी को आप रोटी पूरी पराठे के साथ खा के देखिएगा, एकदम मज़ा आ जाएगा। वैसे आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।